Alright, so इस वीडियो में हम मीडियन के बारे में डिस्कशन करते हैं। Median represents the middle value for any group. It is the point at which half the data is more and half the data is less. ठीक है, तो मीडियन मतलब ये एक मिडल का वैल्यू को रिप्रेजेंट करता है। ऐसी वैल्यू के उसका जो आधा हाफ है उसके से ज़्यादा होगा और जो आधा वैल्यू है उससे कम होगा। Median helps to represent a large number of data point with a single data point. ठीक है, तो एक सिंगल डेटा पॉइंट से पूरा डेटा को रिप्रेजेंट करता है। For calculation of median, the data has to be arranged in ascending order and then middle post point data point represents the median of the data. ठीक है, तो हमको क्या करना रहता है इसकी कैलकुलेशन के लिए, सबसे पहले जो मीडियन जो हमारा जो डेटा है उसको हम लोग असेंडिंग ऑर्डर या तो फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में हमको अरेंज करना है। और जो सबसे बीच की जो वैल्यू होती है सीरियल नंबर में जो बीच वाला जो सीरियल नंबर होता है उसे हम मीडियन बोलते हैं। ठीक है, तो एक एग्जाम्पल से हम इसको जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले एक डेटा को कंसिडर कर लीजिए four four six three and two. तो सबसे पहली चीज़ हमको क्या करना है, इसको हम असेंडिंग ऑर्डर में या मतलब इसके बढ़ते हुए ऑर्डर में हम इसको अरेंज करेंगे two three four four six. ठीक है, तो हमने अब असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर दिया है। नेक्स्ट स्टेप क्या है, count the number of values. तो हमको कितने ये कितनी ऑब्जर्वेशन है ये, एक दो तीन चार पाँच, तो ये हमारे पास पाँच ऑब्जर्वेशंस हैं। नेक्स्ट स्टेप है look for the middle value. मतलब देखो यहाँ पर दो ऑब्जर्वेशन, यहाँ पर दो ऑब्जर्वेशन और ये जो बीच का वैल्यू है ये होता है मीडियन। सो मीडियन यहाँ पर इस एग्जांपल में होगा four. The middle value is the median. तो जो भी सीरियल नंबर में जो बीच का वैल्यू आता है उसे हम बोलते हैं मीडियन। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग अनग्रुप डेटा के लिए मीडियन का फॉर्मूला कैसा होता है देखते हैं। सबसे पहली चीज़ क्या है, हमको जो डेटा है उसको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना पड़ेगा। उसके बाद हमको जो ऑब्जर्वेशन है एन की वैल्यू मालूम करनी पड़ेगी और फिर मालूम करना है कि एन की वैल्यू ऑड है या इवन है। अगर एन की वैल्यू ऑड है तो हमको ये वाला फॉर्मूला अपनाना पड़ेगा और अगर ऑड एन की वैल्यू इवन है तो हमको ये फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा। ठीक है, तो एक एग्जाम्पल के थ्रू हम देखते हैं कि ऐसे फॉर्मूले कैसे उसके अंदर अप्लाई करते हैं। ठीक है, तो ये आपका दोनों फॉर्मूला है, ऊपर वाला फॉर्मूला है ऑड के लिए, नीचे वाला फॉर्मूला है इवन एन की वैल्यू के लिए। ठीक है, तो ये है हमारे पास एक प्रॉब्लम है, एक्स की वैल्यू दी गई है और फ्रीक्वेंसी की भी वैल्यू भी दी गई है। ठीक है, तो इसको हम लोग सिंप्लीफाई फॉर्म में ये टेबल लिखते हैं ऐसा वर्टिकल फॉर्म में, एक्स की वैल्यू है एफ की वैल्यू। तो सबसे पहला स्टेप क्या है, हमको एन की वैल्यू कैलकुलेट करनी है।
एन की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे हम, ये सारी जो फ्रीक्वेंसी इसको ऐड अप करेंगे, ठीक है। Seven plus eighteen plus twenty five plus eighteen plus fifteen plus ten plus six, इसको हम लोग ऐड अप करेंगे तो हमको मिलेगी एन की वैल्यू जो है नाइन्टी नाइन। अब नाइन्टी नाइन क्या है, ऑड है या इवन है? यस ऑब्वियसली ये ऑड है, तो हमको ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा। तो डाल दीजिए अपना formula, median is equals to N plus one divide by two observation. N की वैल्यू डाल दीजिए ninety nine plus one divide by two, बहुत सिंपल है, hundred divided by two, answer क्या होगा, फिफ्टीथ ऑब्जर्वेशन। अब फिफ्टीथ ऑब्जर्वेशन यहाँ पर कैसा चेक करें, ये इस टेबल में आप कैसा चेक करें फिफ्टीथ ऑब्जर्वेशन, नहीं कर सकते ना। तो क्या करेंगे पता है, यहाँ पर एक और एक कॉलम डाल देंगे जो है आपके कॉलम क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का। तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कैसा करते हैं, पहले सेवन, नेक्स्ट जो फ्रीक्वेंसी है उसको ऐड करते रहते हैं, seven plus eighteen twenty five, twenty five plus twenty five fifty, fifty plus eighteen sixty eight, sixty eight plus fifteen eighty three, eighty three plus ten ninety three, ninety three plus six ninety nine, ठीक है। अब जो हमारा फिफ्टियथ ऑब्जर्वेशन है वो देखो कि क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी में कहाँ पर आता है, इस जगह आता है, सही। तो जो ट्वेल्व है ये होगा हमारा मीडियन, ठीक है। तो ऐसे हम मीडियन को कैलकुलेट करते हैं। नेक्स्ट सिमिलरली हम देखते हैं और एक ऑब्जर्वेशन, मतलब और एक प्रॉब्लम देखते हैं। ये हमारा प्रॉब्लम है, इसको सिंप्लीफाई फॉर्म में वर्टिकल कॉलम में हम लोग देखते हैं। और सबसे पहले क्या है, हमको एन की वैल्यू कैलकुलेट करनी है जो हम इसको एडअप करके मिलेगा। तो एन की वैल्यू इस प्रॉब्लम में है हंड्रेड, तो हंड्रेड क्या है, ऑड है या इवन है? यस ऑब्वियसली ये इवन है, तो हमको ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा। तो लिख लीजिए आपका formula, median equals to N divide by two plus in bracket n divide by two plus one whole divide by second observation, ठीक है। अब एन की वैल्यू डाल दीजिए हंड्रेड हंड्रेड हर जगह, तो hundred divide by two plus bracket के अंदर hundred divide by two plus one whole divided by two तो ऑब्जर्वेशन। अब हंड्रेड डिवाइड बाई टू कितना होता है, होगा फिफ्टी, तो वो डाल दीजिए fifty plus fifty plus one divide by two, fifty plus fifty one divide by two, hundred and one by two, fifty point fifth observation, ठीक है। तो जैसे हम हमने प्रीवियस प्रॉब्लम में करा था वैसे ही यहाँ पर इस टेबल में एक और कॉलम एडअप करेंगे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का, seven seven plus eighteen twenty five, twenty five plus twenty five fifty, fifty plus eighteen sixty eight, sixty eight plus fifteen eighty three, eighty three plus ten ninety three, ninety three plus seven hundred, ठीक है। अब एक और कॉलम हमको ऐड करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर हमको डेसिमल पॉइंट में आंसर मिला है ना, ये जो हमको जो रीडिंग मिली है ये डेसिमल पॉइंट में है, तो हमको एक और कॉलम इस टेबल में ऐड अप करना पड़ेगा। वो कॉलम है टर्म का। पहला टर्म क्या है वन टू सेवन, उसके बाद eight to twenty five, next है twenty six to fifty, next है fifty one to sixty eight, next sixty eight to eighty three, next है eighty four to ninety three और lastly ninety four to hundred, ठीक है। तो अब क्या करना पड़ेगा, फिफ्टी पॉइंट फाइव क्या है, ये 50.5 कैसा आता है, 50 प्लस 51 डिवाइड बाई 2, तो 50.5 वैल्यू आएगी, ठीक है। तो वैसे ही फिफ्टी टर्म कहाँ पर आएगा इस कॉलम में, यहाँ पर, और फिफ्टी फर्स्ट टर्म यहाँ पर आएगा। तो फिफ्टी टर्म का जो एक्स वैल्यू है प्लस फिफ्टी फर्स्ट टर्म का एक्स वैल्यू ऐसा रखना पड़ेगा, डिवाइड बाई टू। तो फिफ्टी एट टर्म का वैल्यू है ट्वेल्व, फिफ्टी फर्स्ट टर्म का वैल्यू है सिक्सटीन होल डिवाइडेड बाई टू। इसको सिंप्लीफाई कीजिए, twenty eight by two fourteen. तो जो फोर्टीन है ये होगी हमारी मीडियन इस केस में, ठीक है। तो ऐसे हम लोग को ऑड और इवन एन आने पर ऐसे फॉर्मूले से मीडियन वैल्यू का कैलकुलेशन करना पड़ेगा। नेक्स्ट, जैसे हमारे पास अनग्रुप डेटा के लिए फॉर्मूला है, वैसे ही हमारे पास ग्रुप्ड डेटा के लिए भी फॉर्मूला अवेलेबल है। तो When the data is continuous and in the form of frequency distribution, the median is calculated through the following sequence of step. ठीक है, तो अगर समझिए कि हमारे पास जो continuous distribution है, continuous series वाला फॉर्मूला वाला प्रॉब्लम आ गया है, तो कुछ स्टेप होते हैं मीडियन को कैलकुलेशन करने के लिए। First step, find the total number of observation. मतलब सबसे पहला स्टेप क्या है, हमको एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। Second step, define the class size and divide the data into different classes. तो क्लास साइज क्या है वो देखना पड़ेगा। मतलब अगर समझिए ten to twenty, twenty to thirty, thirty to forty है, मतलब क्लास साइज होगा ten. Ten to twenty, twenty to forty, forty to sixty, sixty to eighty, मतलब क्लास साइज हो गया twenty. Hundred to two hundred, two hundred to three hundred, three hundred to four hundred, class size हो गया हंड्रेड। तो इस तरीके से जो भी प्रॉब्लम है, जो क्लास साइज है वो हमको देखनी पड़ेगी, वो होगी value of I. Next step है calculate the cumulative frequency of each class. तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी आपको कैसे कैलकुलेट करना है, पिछले प्रॉब्लम में तो आपने सीख ही गए हैं। नेक्स्ट स्टेप है identify the class in which the median falls. ठीक है, एन डिवाइड बाई टू जहाँ पर भी आता है वहाँ पर वो मीडियन वाली क्लास हो जाएगी। नेक्स्ट स्टेप है find the lower limit of the median class L and then cumulative frequency. जो मीडियन की जो क्लास सेलेक्ट की है उसकी जो लोअर लिमिट की जो वैल्यू है वो हमको सेलेक्ट करनी है। और लास्टली हमारे पास फॉर्मूला आ जाएगा median is equals to L plus N divide by two minus C F divided by F into I. ठीक है, तो अगर आपको ये समझ में नहीं आया तो हम एक प्रॉब्लम लेंगे और फिर ये सारे स्टेप्स जो है उसके ऊपर अप्लाई करके समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो समझिए कि हमारे पास ये प्रॉब्लम है weight in M G number of tablets. ठीक है, हम इसको सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखते हैं, एक्स की वैल्यू हो गई, फ्रीक्वेंसी की वैल्यू हो गई। देखिए यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि ये जो कंटिन्यूस सीरीज़ का जो प्रॉब्लम है यहाँ पर हमको मिड पॉइंट लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। पिछली वीडियो में आपने देखा है कहीं पर भी कंटिन्यूस सीरीज़ का जो आता है प्रॉब्लम, हमेशा हम उसका मिड पॉइंट एम वैल्यू देखते हैं, लेकिन यहाँ पर मिड वैल्यू मिड पॉइंट की वैल्यू नहीं देखनी है। ठीक है, हमको वो जो स्टेप जो हमने पिछले स्लाइड में देखा है वो स्टेप अप्लाई करना है।
तो पहला स्टेप क्या था? Find the total number of observation N. N की वैल्यू कैसा काउंट करेंगे हम? ये सारी फ्रीक्वेंसी है ना, इसको एडअप करेंगे। Forty one plus thirty five plus fifty plus forty four plus forty nine, इसको एडअप करेंगे तो हमको मिलेगी वैल्यू ऑफ एन जो है two hundred and nineteen. Second step, define the class size I and divide the data into different classes. तो क्लास साइज क्या है, देखिए यहाँ पे four fifty into four sixty, class size क्या है ten, four sixty to four seventy difference कितना है ten, four seventy to four eighty कितना डिफरेंस है ten, four eighty to four ninety कितना डिफरेंस है टेन। मतलब हमको क्या करना है, इसका कितना है क्लास साइज वो मालूम करना है, तो वो मिलेगी हमको आई की वैल्यू। तो आई की वैल्यू क्या है टेन, क्लास डिफरेंस यहाँ पर टेन का है। थर्ड स्टेप है calculate the cumulative frequency of each class. तो हमको इस, अ, टेबल में और एक कॉलम डालना पड़ेगा क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी का और उसको एडअप करना रहेगा। जैसे कि यहाँ पे फोर्टी वन, फिर forty one plus thirty five seventy six, seventy six plus fifty one twenty six, one twenty six plus forty four one seventy, one seventy plus forty nine two nineteen. ठीक है, तो हमने क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी भी कैलकुलेट कर ली। Next, identify the class in which the median falls. अब यहाँ पर मीडियन कहाँ पर फॉल होगा कैसे मालूम पड़ेगा, यहाँ ब्रैकेट में लिखा हुआ है median class is a class where N divided by two lies. तो एन डिवाइडेड बाई टू हमको करना है, एन डिवाइडेड बाई टू मतलब two nineteen divided by two कितना होगा one hundred and nine point five. तो हम one hundred and nine point five कहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर आएगा, है ना। सेवेंटी सिक्स से फिफ्टी कितना होगा, इसके बीच में ही हमको one hundred and nine point five आएगा। तो ये है हमारी मीडियन की क्लास, मतलब मीडियन कहाँ पे होगी, four seventy two four eighty के बीच में हमको हमारी मीडियन मिलेगी। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप है find the lower limit of the median class L and the cumulative frequency C F. तो अब इसका लोअर लिमिट क्या है, फोर सेवेंटी टू फोर एटी, इसका लोअर लिमिट क्या है फोर सेवेंटी है। ठीक है, next apply the formula for median for the grouped data. ना अब हमको अप्लाई करना है हमारा फॉर्मूला, तो वैल्यू डाल दीजिए, एल की value four seventy plus N divided by two होगा one zero nine point five minus cumulative frequency है हमारी one twenty six divide by frequency है फिफ्टी इंटू क्लास साइज है टेन। सिंप्लीफाई कीजिए इसको, हम्म, टेन, फिर four seventy plus sixteen point five divide by fifty कितना होगा, minus zero point three three into ten, calculate कीजिए इसे, फोर सिक्सटी सिक्स पॉइंट सेवन। तो ये है आपका मीडियन। ठीक है, इस तरीके से हमको मीडियन का कैलकुलेशन करना होता है। तो ये है हमारे प्रीवियस वीडियो में हमने सिंपल मीन के बारे में डिस्कस किया, वेटेड मीन हमारा ख़त्म हो चुका है, ज्योमेट्रिक मीन हो चुका है, हार्मोनिक मीन हो चुका है। इस वीडियो में हमने मीडियन भी कवर अप किया है। अब लास्ट वीडियो बची है हमारी मोड की। ठीक है, तो अगली वीडियो में हम मोड के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है।